Hello friends, welcome to my channel. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और कंसिस्टेंटली अपनी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि ssc cgl tier 1 का जो रिज़ल्ट है वो ऑलरेडी आउट हो गया है, लेकिन दोस्तों अभी तक इसका score card नहीं आया था। तो दोस्तों आज बहुत बड़ी खबर आई है। खबर score card को लेकर के है। score card आज आया है या नहीं आया है, इस बारे में खबर है। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट होगा कि इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सही जानकारी और सटीक जानकारी और सही समय पर आपको मिलते रहे। दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि ssc cgl tier 1 का एग्जामिनेशन जो है वो 13 दिसंबर तक चला था। उसके बाद दोस्तों 4 दिन के बाद ही इसका जो आंसर की होता है वो आ गया था, लेकिन फाइनल आंसर की अभी तक नहीं आया था। और 22 तारीख को हालांकि एसएससी ने बोला था, जब रिज़ल्ट आया था एसएससी का, तो उन्होंने बताया था कि 22 फरवरी को आ, score card और फाइनल आंसर की आ जाएगी। लेकिन दोस्तों 22 तारीख को फाइनल आंसर की और आपका फाइनल आंसर की और score card नहीं आ पाया था। लेकिन दोस्तों एसएससी ने यह भी बताया था कि ये जो score card है वो 27 फरवरी को आएगा, यानी 27 फरवरी कब है दोस्तों? आज है। तो क्या आज score card आएगा या आ गया है? तो दोस्तों अभी तक score card जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं दिख रहा है, लेकिन दोस्तों मैंने वेबसाइट चेक किया है, वेबसाइट जो है वो धीरे-धीरे चल रही है। इसका मतलब ये कि score card जो है वो आज ही आ जाएगा। अब ये score card कब आएगा और score card कैसे देखना होगा? score card दोस्तों आप देखेंगे कि दोपहर तक या फिर शाम शाम तक score card देखने को मिल सकता है। डेफिनेटली आज score card आ जाएगा, क्योंकि एसएससी का ये ऑफिशियल न्यूज़ था कि 27 फरवरी को ही score card जो है वो आउट होगा। अब score card कैसे चेक करेंगे दोस्तों? तो आपको अब क्या करना है, आप जैसे एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते थे वैसे नहीं करना है। आपको क्या करना है, आपको S S C dot nic dot in के वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, अपना पासवर्ड डालना है और अपना जो एसएससी का साइट होता है, अपना एसएससी का पर्सनल साइट जो होता है उसको लॉगिन कर लेना है। आप देखेंगे कि आपका जो भी फॉर्म आपने फिलअप किया है वो सारा कुछ वहाँ पे दिखेगा। उसके बाद आप ऊपर जाएंगे तो ऊपर में आपको वहाँ पे दिखेगा मार्क्स, तो उस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मार्क्स पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका एक ऑप्शन खुल जाएगा, एक विंडो खुल जाएगा जिसमें आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें अभी आपका एसएससी जीडी का दिखा रहा होगा, वहीं पे आपका ssc cgl tier 1 का आ जाएगा। जैसे ही score card आएगा वहाँ पे tier 1 का आ जाएगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है, S S C dot nic dot in के वेबसाइट पे जाना है, लॉगिन करना है और फिर मार्क्स के सेक्शन में जा करके अपना मार्क्स देख लेना है। दोस्तों आपको मालूम होगा कि इस बार का जो कट ऑफ है वो 114 गया है जनरल का। अगर आपके अच्छे खासे मार्क्स थे इस बार 150 प्लस थे तो फिर आपका कन्फर्म छियालीस सौ ग्रेड पे या अड़तालीस सौ ग्रेड पे में सिलेक्शन होने के चांसेस बन रहे हैं। दोस्तों तैयारी करते रहिए, क्योंकि ये वैकेंसी जो है ये बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी है। 2023 में भी हालांकि वैकेंसी आएगी, उसके बाद दोस्तों 2024-25 से वैकेंसी डाउन होना स्टार्ट हो जाएंगी। इसलिए तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कीजिए, क्योंकि अगर आपका अभी सिलेक्शन नहीं हो पाया दोस्तों तो फिर बाद में हो पाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि कॉम्पिटिशन बढ़ते जा रहा है, कैंडिडेट्स भी बढ़ते जा रहे हैं। आपको मालूम है कि लगभग 3.5 लाख कैंडिडेट एग्जामिनेशन देंगे टीयर 2 का, और फिर सीट्स बहुत ही कम है उसके कंपैरिजन में, थर्टी सेवन थाउजेंड ही सीट्स है। तो दोस्तों आप तैयारी करते रहिए, आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा। और अगर आपको कोई भी मटेरियल चाहिए, अभी मैं आपके लिए कंप्यूटर का भी कुछ मटेरियल डालने वाला हूँ जिससे आपको टीयर टू और सी एच एस एल में हेल्प मिलेगा। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video.